जी, कैसे हैं आप? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे और खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज मैं आपके लिए ये बहुत प्यारी सी एक makeup लुक लेकर आई हूँ कि बर्थडे पार्टी या कहीं भी आपने जाना है सिंपल रह के दावत वगैरह पे भी, या जो न्यूली मैरिड गर्ल्स हैं उन्होंने जाना होता है जो है dawat वगैरह पे, तो वो ये makeup लुक कर सकती हैं क्योंकि आपने करना कि कुछ कलर की चेंजिंग करनी है, वो मैं आगे आपको बताती हूँ। तो चले जी, जो है ये वाला makeup जो है स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें।
जी तो मैंने जो है फाउंडेशन वगैरह और आईब्रोज़ वगैरह जो है सेट कर ली हुई थी ऑफ कैमरा में ही, तो वरना टाइम ज़्यादा लग जाना था, इसलिए मैंने कहा कि makeup ही स्टार्ट करते हैं। तो अगर ये भी आपको जानना होगा कि मैंने किस तरह से सेट किया तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। जी तो मैंने रिवाज के आई शेडो पैलेट में से ये जो पीच लाइट कलर का आप कोई भी आई शेड जो है आई शेडो पैलेट यूज़ कर सकते हैं। इसमें पीच जो है मैट शेड मैंने लिया है और मैंने थोड़ा थोड़ा सा लेके इसको अप्लाई किया है। एकदम से बहुत ज़्यादा मैंने नहीं उठा लिया, आप देख रहे हैं कि थोड़ा थोड़ा सा ये डार्क होता जा रहा है। अब मैंने ऑफ कैमरा जो है दोनों आंखों पे इसको अप्लाई कर लिया है। अब मैं रिवाज की मिनी जो है आई शेडो पैलेट लूँगी और उसमें से मैंने ब्राउन शेड उठाना है और जो है मैंने अपने आउटर कॉर्नर पे जो है ब्लेंड करना स्टार्ट कर देना। मैंने इस पे भी पहले जो है थोड़ा सा मैंने लिया है और उसको मैं थोड़ा थोड़ा सा करके जो है ब्लेंड कर रही हूँ, ज़्यादा पूरी आंख पे नहीं फैला देना। जब मैं भी नया नया makeup स्टार्ट करने लग गई थी ना, makeup स्टार्ट किया था मैंने, तो मैं पूरे जो है फेस पे फेस पे नहीं सॉरी पूरी आईज़ पे जो है ना उसको ब्लेंड कर देती थी, सारे कलर मिक्स हो जाते थे। लेकिन हमें थोड़ा थोड़ा सा लेके उसी जगह पे है उसको ब्लेंड करना है। ये देखिए मैंने ब्लेंड कर करके कर करके जो है उसको इस तरह से कर दिया है कि ऊपर पीच से शेड से जो है ना वो जो है निकल रहा है कलर, इस तरह से करके ना पड़ा पड़ा ना लगे। तो इसी तरह मैंने दोबारा से वो ब्राउन शेड लिया है, थोड़ा थोड़ा सा करके मैंने अपने जो है इनर कॉर्नर पे जो है ब्लेंड करना शुरू कर दिया है। तो थोड़ा थोड़ा सा रख के आपने करना है, ज़्यादा नहीं आपने लेना, वरना जो मेस बहुत ज़्यादा जो है ना वो लगने लग जाता है। तो ये देखें मैं जैसे आपके सामने जो है मैंने एक दो दफ़ा जो है शेड लिया है, फिर ब्लेंड करना स्टार्ट किया है। तो इस तरह से मैं ब्लेंड इसको करती जा रही हूँ और जब ये थोड़ा सा लाइट और बड़ा मज़े का लगने लग जाता है फिर थोड़ा उठाती हूँ कि आगे पीछे का जो शेड है वो सेम हो। उसके बाद जो है मैंने दूसरा भी ऑफ कैमरे सेट कर लिया था। तो अब जो है इसके आप साइड पे ऐसे भी सेंटर में आप कोई भी शेड अप्लाई कर सकते हैं, मतलब शिमर शेड जो आपने लगाना है या ग्लिटर लगाने हैं तो आप कर सकते हैं। लेकिन जब आप इस तरह से कंसीलर या आपके पास फाउंडेशन है या कुछ भी आप जो है इस तरह से यूज़ करते हैं फाउंडेशन वगैरह, तो उसको आपने जो है सेंटर में अप्लाई कर लेना। थोड़ा सा ऊपर हो जाए उसके कोई मसला नहीं है, एंड पे ब्रश के साथ आप उसको सेट कर सकते हैं। तो इस तरह से हल्का हल्का सा ब्यूटी ब्लेंडर आपने ऊपर करना है कि वो ब्लेंड हो जाए तो आराम से शेड लगे। उसके बाद वही आई शेड मैंने आई शेडो पैलेट ली है रिवाज की, उसमें से मैंने जो है ये शिमर शेड उठाया है। अच्छा, अगर आप इसको लाइट रखना चाह रहे हैं, मैंने इसको सिर्फ ऐसे ही रखा है नॉर्मल, तो मैंने जो है इसके साथ कोई भी ग्लिटर वगैरह अप्लाई नहीं किया। अच्छा, जब आप इस तरह की आइज़ बनाते हैं ना तो आपने अगर ग्लिटर लगाना भी है ना तो मतलब थोड़ा थोड़ा ऊपर कहीं कहीं ग्लिटर नज़र आ रहा हो। जैसे ये देखें जो है अभी मैंने ग्लिटर नहीं लगाया हुआ तो जो है अभी भी अच्छा लग रहा है। तो अगर आपने ग्लिटर लगाना है तो आपने थोड़ा थोड़ा सा लगाना है, वही जो है वो अच्छा लगेगा। तो आपने ज़्यादा नहीं लगाना, ज़्यादा लगाएंगे तो वो अच्छा नहीं लगेगा। वो तभी अच्छा लगता है जब हम स्टार्ट से जो है वो क्रीज बनाते हैं तो उस तरह से लगाते हैं, उस तरह ग्लिटर भर भर के लगाएं तो अच्छा लगता है। तो अब जो है आपने देखा होगा कि मैंने ब्रश के साथ जो थोड़ा थोड़ा सा सेट करना था makeup वो मैंने सेट कर लिया था। और उसके बाद जो है मैंने हाइलाइटर भी जो है लगा लिया अपने इनर कॉर्नर्स पे भी। और उसके बाद जो है मैं अपने जो है आईलेट पे जो है लाइट ब्राउन शेड जो है मैंने ब्लेंड कर लिया है। उसके बाद हल्का सा मैंने ब्लैक शेड लेके ब्लेंड किया। तो ये देख सकते हैं कितनी प्यारी जो है और भी जो है makeup उठ के आता है। उसके बाद जो मैंने सेंटर में शिमर शेड लगाया था वही मैंने आइज़ के जो है आगे लगा लिया। आप इसको सेंटर में भी लगा सकते हैं, जैसे मैंने सेंटर में लगाया उस तरह से भी लगा सकते हैं, लेकिन मुझे इस तरह से ही अच्छा लगा तो मैंने लगा लिया। अब मेरा जो है लाइनर नहीं मिल रहा था तो मैंने क्या किया जी, मैंने जो है अपने जो ये मिनी आई शेड थी उसमें से ही जो मैंने ब्रश यूज़ किया है तो उसमें से उस शेड को शेड के साथ ही मैंने जो है ये लगा लिया था लाइनर। और उसके बाद जो है मैंने ये लैशेज़ लगाई हैं। और फिर उसके बाद मैंने मिस रोज़ की जो है ना आ, क्या कहते हैं आई आई शेड कह रही हूँ सॉरी आई पेंसिल वाइट वाली लगाई है। इससे भी अच्छी अच्छी मिलती है। मेरे पास जो है मेरे पास निक्स की है वो बहुत ज़बरदस्त है, वो मुझे मिल नहीं रही थी तो फिर मैंने ये यूज़ कर ली। ये भी अच्छी है लेकिन थोड़ी सी जो है ना इसको आँख में रगड़ना पड़ता है। तो बाकी जो है फ़ाइनल लुक मेरी आपके सामने है, बहुत प्यारा लगता है, बहुत हसीन लगता है। और यकीन माने कि कैमरे में तो ये अच्छा लग रहा है लेकिन ये बाहर बहुत प्यारा लग रहा था। तो चले जी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करना आपने नहीं भूलना और मुझे।